और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shwetapaakkala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shwetapaakkala में बना मक्के के आटे और मेथी के पत्तों के द्वारा तैयार नाश्ता, जो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। सर्दी के मौसम में आप थोड़े से तेल के द्वारा क्रिस्पी नाश्ता को बना के तैयार कर सकती हैं। इस रेसिपी को बनाने में बहुत थोड़ा समय लगता है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए एक कटोरी या कप आप सेट कर लीजिए, उसी से इस रेसिपी को बना के तैयार करेंगे। गैस पे एक पैन रख दिया, उसके अंदर एक कटोरी पानी को डाल देती हैं। उसके बाद एक बड़ा टेबल स्पून इसके अंदर हमने तेल को डाल दिया, स्वाद के अनुसार आधा टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा नमक को डाल दिया। इसके अंदर हमने दो टेबल स्पून अदरक, हरी मिर्च, लहसुन का पेस्ट डाल देते। चार से पाँच पीस हमने लहसुन लिया था, एक इंच अदरक का टुकड़ा था, दो हरी मिर्च और एक लाल मिर्च को पीस के पेस्ट की तरह तैयार किया था। इसको डालने के बाद अब इसके अंदर हमने मेथी के पत्तों को डाल देना है। 200 ग्राम का एक बंच लिया था, उसको अच्छी तरह साफ करके चार से पाँच पानी से धुलने के बाद इसको छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लिया था। इन पत्तों को इसके अंदर डाल देते हैं। साथ ही साथ एक से डेढ़ टेबल स्पून इसके अंदर हमने सफ़ेद वाली तिल डाल दी। सर्दी के मौसम में आप कोई भी रेसिपी बनाइए, अगर सफ़ेद वाली तिल डालते तो बहुत अच्छा स्वाद आता है। आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने जीरा डाल दिया। थोड़ा सा इसको मिला देते हैं और मिलाने के बाद इसके अंदर आधी कटोरी हमने धनिया पत्ता काट के रखा है, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। इसको भी अच्छी तरह से मिला देते हैं। मिलाने के बाद इसको ढक देते हैं जब तक इसके अंदर दोबारा से उबाल नहीं आ जाता। और इस तरह देखिए इसके अंदर दोबारा से उबाल आ गए, इसको दोबारा से मिला देते हैं। और जिस कटोरी से इसके अंदर हमने पानी डाला था एक कटोरी, उसी कटोरी से एक कटोरी इसके अंदर हमने मक्के के आटे को डाल देना है। आटे को अच्छी तरह से इसके अंदर हमने मिला के तैयार कर लेना। इस तरह देखिए मिल के तैयार हो गया। जब इसको मिला लेते हैं तो गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और आटे को ढक के लगभग 10 से 12 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, जिससे आटा अच्छी तरह से फूल के तैयार हो जाए। और इस तरह देखिए इसको रखे हुए 12 मिनट हो गए हैं, अच्छी तरह से ये फूल गया है। अब इस पूरे आटे को एक थाली के अंदर निकाल लेते हैं। इसको हमने पूरी तरह से ठंडा नहीं करना, जब ये गर्म रहेगा उसी समय इसको मसल के तैयार कर लेते हैं। जितना बढ़िया आप इसको मसल के तैयार करेंगे उतना ही बढ़िया इसका डो बन के तैयार होता है और इसकी रेसिपी उतनी ही क्रिस्पी और टेस्टी बन के तैयार होती है। अब इसके अंदर एक टेबल स्पून तेल को डाल देते हैं और डालने के बाद इस आटे को अच्छी तरह से हमने मसल के तैयार कर लेना है। और इस तरह देखिए आटे को मसलते हुए लगभग पाँच मिनट हो गए, आटा अच्छी तरह से तैयार हो गया है। इसी तरह का हमने सॉफ्ट डो बना के तैयार करना था। इसका आटा बहुत ज़्यादा टाइट हमने नहीं बनाना है। और इस तरह से देखिए इसमें छोटे-छोटे पीस को निकाल लेते हैं और गोल शेप में दे के तैयार कर लेते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा करीब 10 से 12 पीस को हमने बना के तैयार कर लिया। बचे हुए आटे को वापस उसी पैन के अंदर करके ढक के रख देते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के लिए एक हमने अप्पे बनाने वाला पैन ले लिया। उसके अंदर सभी खाने के अंदर थोड़े थोड़े से तेल को डाल देते हैं और तेल को डालने के बाद अच्छी तरह चारों तरफ से इसको फैला देते हैं। और फैलाने के बाद जो हमने सारे नाश्ते को बना के तैयार किया, पूरे नाश्ते को इसके ऊपर रख देते हैं। रखने के बाद इन सभी को हमने पलट देना है। दूसरी तरफ भी इसमें अच्छी तरह से तेल लग जाए, इतने ही तेल के द्वारा ये रेसिपी बन के तैयार हो जाती है। इसको हमने गैस पर रख दिया लगभग तीन से चार मिनट तक। उस समय गैस की फ्लेम हमने मीडियम रखी थी और मीडियम फ्लेम पे एक तरफ से ये पक गया है। इन सभी को हमने पलट देना है और दूसरी तरफ से भी हमने पका के तैयार कर लेना है। एक बैच को तैयार होने में लगभग सात से आठ मिनट का समय लगता है, लेकिन इसको पकाते समय गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे इसको बिल्कुल नहीं तैयार करना है। इस तरह देखिए इसको पकते हुए छः मिनट हो गए हैं। दोबारा से इसको फिर पलट देते, अलटते पलटते इसको हमने दो बार दोनों तरफ से पलट के तैयार कर लिया और इस तरह से देखिए एकदम ये क्रिस्पी बन के तैयार हो गए हैं। जो तैयार हो गए हों उनको निकाल लेते हैं और दूसरे बैच को भी इसके अंदर इसी तरह से पका के तैयार कर लेना है। एक बार आपने मक्के और हरी मेथी के पत्तों के द्वारा इस रेसिपी को बना के तैयार कर लिया। इस रेसिपी को आप सुबह शाम की चाय के साथ बच्चों के टिफ़िन के लिए या कुछ हल्का फुल्का खाने का मन किया तो भी इस रेसिपी को बना के तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास अप्पे बनाने वाला पैन नहीं है तो आप इस रेसिपी को तवे के ऊपर या फिर फ्राई पैन के ऊपर भी बना के तैयार कर सकते हैं। ठंड के मौसम में मेथी के पत्ते और मक्के के आटे के द्वारा तैयार ये रेसिपी थोड़ी सी तेल के द्वारा बन के तैयार हो जाती। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। इसको भी हमने अलटते पलटते दोनों तरफ से सेक के तैयार कर लेना है। तीन से चार टेबलस्पून तेल के द्वारा ये दोनों बैच बन के तैयार हो गए। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।